देश भर में लहसुन अपनी ऊंची कीमतों के कारण चर्चाओं में बनी हुई है। इसी बीच हाई कोर्ट में मंडी समिति और मंडी बोर्ड के निर्णय को खारिज करते हुए कल से इंदौर की चौथराम मंडी में लहसुन की खरीदी बिक्री पर आड़त को पूरी तरह प्रतिबंध कर दिया गया है। हाई कोर्ट के आदेश के बाद मंडी समिति ने दो पाली में लहसुन की सरकारी खरीद के निर्देश भी जारी कर दिए हैं। प्रदेश में इंदौर मंडी में ही लहसुन आड़त के माध्यम से तकरीबन नौ वर्षों से खरीदी बिक्री हो रही थी, जबकि मंदसौर, नीमच, पिपलिया आदि प्रदेश के अन्य मंडियों में सरकारी बोली के माध्यम से ही लहसुन की खरीद बिक्री की जाती थी। मंडी बोर्ड ने वर्ष 2015 से इंदौर में आड़त के माध्यम से खरीदी बिक्री शुरू की थी। इस पर मंडी समिति ने भी अपनी अनुशंसा की थी और 2017 में किसानों ने हाई कोर्ट में गुहार लगाई कि लहसुन की खरीद बिक्री सरकारी बोली और कर्मचारियों के माध्यम से कराई जाए। याचिका के सात साल बाद हाई कोर्ट की डबल बेंच ने समिति और मंडी बोर्ड के निर्णय को खारिज करते हुए आदेश जारी किया है कि इंदौर मंडी में मंडी एक्ट के अनुसार ही लहसुन की खरीद बिक्री सरकारी बोली के माध्यम से कराई जाए। इसके बाद मंडी सचिव ने 26 फरवरी से सरकारी बोली अनुसार ही लहसुन की खरीद बिक्री सुबह 9 से 1 बजे और दोपहर डेढ़ से साढ़े पाँच बजे तक करने के आदेश जारी कर दिए हैं। और इसी के साथ इंदौर मंडी में इस समय लहसुन के पच्चीस हजार कट्टों की आवक रोजाना हो रही है। सरकारी खरीद पर बोली लगने से मंडी समिति के टैक्स में बढ़ोतरी होना तय है, वहीं मंडी की अतिरिक्त आय भी बढ़ेगी। ऐसे में वर्तमान में लहसुन के दाम बारह हजार से सोलह हजार रुपये प्रति क्विंटल पर चल रहे हैं। फसल खेतों से सीधे आ रही है। लहसुन गीला होने के बावजूद दाम ठीक है। सरकारी खरीदी खरीदी में बोली लगने से व्यापारियों में प्रतिस्पर्धा रहेगी और किसानों को उम्मीद की जा रही है कि बेहतर दाम मिलेंगे। Bureau report, market times TV.